दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करना चाहूंगी ट्रेंड लाइन के बारे में। ट्रेंड लाइन क्या होता है, इसको चार्ट पे कैसे प्लॉट करना है, ये कितने टाइप्स के होते हैं और ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन पे किस तरीके से ट्रेड लेना है, एसएल टारगेट क्या होगा, एवरीथिंग इन डिटेल आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो आप लोग वीडियो में बने रहना, वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है। ओके, तो सबसे पहले बात करना चाहूंगी ट्रेंड लाइन के बारे में, ठीक है। तो देखिए ट्रेंड लाइन क्या होता है दोस्तों, ट्रेंड लाइन मेनली होता है दो टू टाइप्स का होता है। एक होता है आपका अप ट्रेंड लाइन और सेकेंड क्या होता है, सेकेंड होता है आपका down trend line, down trend line. Okay, अब यहाँ पे एक बात समझिएगा, अभी आपको बता रहे हैं कैसे अप ट्रेंड लाइन प्लॉट करना है या फिर डाउन ट्रेंड लाइन, बट इससे पहले आपको बोलना चाहूंगी अप ट्रेंड क्या होता है और डाउन ट्रेंड क्या होता है, पहले इसको समझिए, क्योंकि जब तक आप अप ट्रेंड नहीं समझोगे तब तक आपको अप ट्रेंड लाइन प्लॉट करना नहीं आएगा, ठीक है। तो पहले समझते हैं अप ट्रेंड को। अप ट्रेंड क्या होता है, तो यहां पे समझिएगा अप ट्रेंड। देखिए अप ट्रेंड में क्या होता है, मार्केट कंटिन्यू क्या करता है, ये हायर हाई बनाता है, कंटिन्यू ऐसे क्या करता है, ये हायर हाई बनाते चला जाता है, इसको बोलते हैं हायर हाई। यहां पे हायर हाई हो गया और ये आपका हायर लो हो गया। अब यहां पे समझिएगा हायर हाई का मतलब क्या हुआ कि मार्केट क्या करता है, प्रीवियस हाई से नया हाई बनाता है। यहां पे थोड़ा समझिएगा, जैसे मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, 100 का हाई लगाया था, तो नेक्स्ट ये क्या करेगा, यहाँ पे 105 का हाई लगाएगा। फिर नेक्स्ट डे क्या करेगा, ये यहाँ पे 110 का हाई लगा सकता है, फिर यहाँ पे 115 का, 120 का, मीन्स कि प्रीवियस हाई से एक नया हाई बनेगा बनेगा, ठीक है। इसको कहते हैं हायर हाई। ऐसे ही हायर लो होता है, मीन्स कि मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, 90 का लो लगाया था, नेक्स्ट ये क्या करेगा, 95 का लो लगाएगा, फिर नेक्स्ट डे क्या करेगा, 100 का, फिर नेक्स्ट डे 105 का। मीन्स कि मतलब नेक्स्ट डे ये क्या करता है, जो प्रीवियस लो था उससे ऊपर होगा लो, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं 90 का लो है, यहाँ पे 95 का लो है, तो इसको कहते हैं हायर लो। ओके, तो यहाँ पे समझिएगा अप ट्रेंड प्लॉट कैसे करते हैं, तो इसी हायर लो को ऐसे कनेक्ट करते हैं, ऐसे ऐसे इसको कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। देखिए अप ट्रेंड लाइन को प्लॉट करने के लिए मिनिमम थ्री पॉइंट को कनेक्ट करना होता है। मिनिमम कितना, थ्री पॉइंट को, मिनिमम थ्री पॉइंट को कनेक्ट करना होता है, फिर आपका ये अप ट्रेंड लाइन प्लॉट हो जाता है, ठीक है। अब यहां पर देखिएगा, जब तक मार्केट क्या है, अप ट्रेंड लाइन के ऊपर है, तब तक इसको कहा जाता है कि मार्केट अभी बुलिश ट्रेंड में है। क्या है, बुलिश ट्रेंड में। तो जैसे ही मार्केट क्या होता है, नीचे यहां पे आया, सपोर्ट लिया, तो आप यहां पे बाई कर सकते हैं, ठीक है। जब जब आपको यहां पे मिलेगा आप यहां पे बाय साइड में ट्रेड बना सकते हैं।
बट जैसे ही अप ट्रेंड लाइन क्या क्या हो, यहाँ पे ब्रेक हो, जैसे ही कोई बियरिश कैंडल क्या करे, अप ट्रेंड लाइन को ब्रेक करे, वैसे ही क्या होता है, यहाँ से इसका ट्रेंड चेंज हो जाता है। आफ्टर कंफर्मेशन मींस कि कोई भी यदि नेक्स्ट कैंडल क्या करे, इसका लो ब्रेक करे, तो यहाँ से मार्केट का जो ट्रेंड है वो चेंज हो जाता है। यहाँ से क्या हो जाता है, ये बेरिश ट्रेंड हो जाता है और आप यहाँ पे शॉर्ट सेल में अपनी पोजीशन बना सकते हैं। ओके, अब यहाँ आप देखिए कैसे, सारा कुछ पहले आपको थ्योरेटिकल बताते हैं, फिर आपको चार्ट पे प्रैक्टिकल भी समझाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखना, एसएल टारगेट क्या लेंगे, एसएल टारगेट क्या लेंगे समझिएगा। जो एसएल होता है बिल्कुल इस कैंडल का हाई, ये हो गया आपका स्टॉप लॉस। क्या हो गया, एसएल। जो बियरिश पेनिट्रेटिंग कैंडल होती है ये क्या है, ये है बियरिश पेनिट्रेटिंग कैंडल, इसको कहते हैं बियरिश पेनिट्रेटिंग कैंडल, ठीक है। और इसी कैंडल का हाई एसएल, और टारगेट क्या लेंगे, तो टारगेट लेते हैं जो यहाँ पे हाईएस्ट हाई होता है यहाँ पे इसके और एंट्री पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो होगा आपका डाउन साइड में टारगेट। क्या होगा, डाउन साइड टारगेट। यहां आप देखिएगा जो भी यहाँ पे होगा, यहाँ पे जो भी होगा इसके और इसके बीच का डिफरेंस वो होगा आपका डाउन साइड में टारगेट, ठीक है। एक बार आपको चार्ट पे प्लॉट करके दिखा देते हैं और वहां पे आपको फाइंड भी करके दिखा देंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको प्लॉट करके दिखा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा ये थोड़ा सा ये नीचे आएगा, यहाँ पे, यहाँ आप देखिएगा, यहाँ आप देख सकते हैं ये क्या है, picture perfect up trend line है। अब हमने आपको थ्योरेटिकली क्या बताया था अप ट्रेंड लाइन के बारे में कि यहाँ पे क्या होता है मार्केट, यहाँ आप देख सकते हैं क्या करता है ये, आप देख सकते हैं मार्केट सपोर्ट लिया वापस से बैक, ठीक है। मीन्स कि जब तक ये इसके ऊपर है तब तक ये क्या है, अप ट्रेंड में है, और जैसे ही इसने यहाँ पे ब्रेक किया यहां से गिरावट हो गई, इसका ट्रेंड चेंज हो गया। हमने आपको क्या कहा था, मिनिमम थ्री पॉइंट को कनेक्ट करने के लिए। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक पॉइंट आपका यहाँ पे, आप इसको भी कंसिडर कर सकते हैं, फिर यहाँ पे और फिर यहाँ पे देख सकते हैं। तो जो थ्री पॉइंट्स हमने बताया था वो यहाँ पे फुलफिल हो रहा है, ठीक है। अब देखिए हमने क्या कहा था, यदि इस अप ट्रेंड को क्या करे, एक बियरिश पेनिट्रेटिंग कैंडल ब्रेक करे। अब आप ये ये कौन सी कैंडल है, बियरिश पेनिट्रेटिंग कैंडल, ओके।
अब यहाँ पे देखिए, जैसे इसका लो इसने ब्रेक नहीं किया, इस कैंडल ने लो ब्रेक किया, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी गिरावट हुई है। मीन्स की ट्रेंड ही चेंज हो गया है। क्या हो गया, पहले था बुलिश ट्रेंड में, अब क्या हो गया, बेयरिश ट्रेंड में आ गया। तो यहाँ पे आपको क्या करना था, यहाँ पे आप इस कैंडल का हाई क्या करते, एसएल लगाते और जैसे लो ब्रेक हुआ आप यहाँ पे सेल साइड में ट्रेड करते। आपकी मर्जी, आप चाहे तो फ्यूचर ऑप्शन किसी में भी आप ट्रेड बना सकते थे। और टारगेट क्या लेंगे, टारगेट क्या लेंगे यहाँ पे समझिएगा। पहले एसएल क्या होगा, high of pre trading candle, okay, और टारगेट, टारगेट क्या लेंगे, entry point minus difference, difference. अभी हम देखिए डिफरेंस पहले आप फाइंड करोगे ना, तो डिफरेंस क्या, जो हाईएस्ट हाई है ये, इसका हाई कितना है, तो इसका हाई है 18,886 का, समझिएगा कितना है 18,886 का। यहां पे लेते हैं 18,886 माइनस, माइनस करेंगे इस कैंडल का लो, तो इसका जो लो है वो है आपका, अ, 18,529 का, 18,529 का, ठीक है। कितने का हो गया, 357 पॉइंट का डिफरेंस हो गया। अब इस 357 को क्या करेंगे, माइनस करेंगे 18,529। अब देखिए 357 का डिफरेंस आ गया आपको। अब यहाँ पे target equal to entry minus difference, तो डिफरेंस कितना था 357 पॉइंट का, और यहाँ पे इस कैंडल का लो कितना है, अ, 18,529 का, 18,529 का, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे 18,172 का कितना हो गया, 18,172 का। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी गिरावट हुई है, इसने टारगेट हिट कर दिया, ठीक है। तो एसएल कितना छोटा था, ओनली क्या था एसएल, सिर्फ इस कैंडल का हाई, इस कैंडल का हाई 18,668 का, 18,668 का क्या था, एसएल था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्मॉल एसएल के साथ में बिग टारगेट। तो इस तरीके से आप भी अप ट्रेंड लाइन के हेल्प से क्या कर सकते हैं, सेल साइड में ट्रेड बना सकते हैं। ओके, अब बात करेंगे डाउन ट्रेंड लाइन के बारे में, डाउन ट्रेंड लाइन कैसे प्लॉट करना है। बट उससे पहले आपको बताना चाहूंगी डाउन ट्रेंड क्या होता है, ठीक है। तो डाउन ट्रेंड मार्केट क्या करता है, यहाँ पे देखिएगा मार्केट कंटिन्यू ये क्या करता है, यहाँ पे लोअर लो ये फॉर्म करता चला जाता है। क्या करता है, लोअर लो और ऊपर में लोअर हाई, यहाँ पे देखिएगा लोअर हाई ये फॉर्म करता है, ठीक है। लोअर लो का मतलब क्या हुआ कि मार्केट ने आज क्या किया, यहाँ पे मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, 95 का लो लगाया, कल मार्केट ने 90 का लो लगाया, उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे 85 का लो लगाया, फिर मार्केट ने 70 का लो लगाया, फिर मार्केट ने 60 का लो लगाया। इसको कहते हैं लोअर लो। ओके, अब देखिए यहाँ पे मार्केट ने क्या किया था, 110 का लो लगाया, फिर मार्केट ने 100 का लो लगाया, फिर 95 का, फिर 90 का और फिर 85 का। ओके, तो इसको कहते हैं लोअर हाई, मीन्स कि जो प्रीवियस डे का हाई था उसे आज का हाई नीचे बनेगा। ठीक है, तो इसको कहते हैं लोअर हाई। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, लोअर हाई को कनेक्ट करते हैं ऐसे ऐसे, क्या करते हैं, लोअर हाई को कनेक्ट करते हैं। मिनिमम थ्री, मिनिमम क्या करते हैं, थ्री लोअर हाई को कनेक्ट करते हैं, तो आपको यहाँ पे डाउन ट्रेंड लाइन मिल जाता है। ठीक है, जब तक मार्केट क्या है, डाउन ट्रेंड के नीचे है, तब तक ये क्या है, बियरिश ट्रेंड में है। क्या है, बियरिश ट्रेंड में। तो आप इसके हेल्प से ट्रेंड भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ओके, और जब जब आपको यहां मिले, ये कहलाएगा रेजिस्टेंस, तो यहां पे आप शॉर्ट सेल का पोजीशन भी बना सकते हैं। ठीक है, बट जैसे ही डाउन ट्रेंड लाइन क्या हो, यहां पे जैसे डाउन ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो, मींस कि कोई बुलिश पेनिट्रेटिंग कैंडल यदि इस डाउन ट्रेंड लाइन को ब्रेक करे और इस कैंडल का हाई, इस कैंडल का हाई यदि नेक्स्ट कैंडल ब्रेक करे, तो यहां पे इसका ट्रेंड चेंज हो जाता है, मींस कि डाउन ट्रेंड से अब ये अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, और यहां पे आप बाय साइड में अपनी पोजीशन बना सकते हैं। ओके, एसएल क्या लेंगे, बिल्कुल इस कैंडल का लो, ये होगा आपका स्टॉप लॉस, और टारगेट क्या लेंगे, तो एंट्री पॉइंट, यहां देखिएगा एंट्री पॉइंट ये हो गया आपका जो बुलिश पेनिट्रेटिंग कैंडल है इसका हाई एंट्री पॉइंट, और जो आपका लोएस्ट लो होगा यहाँ पे ये, इसके बीच का जो डिफरेंस होगा वो अपसाइड में टारगेट होगा। क्या होगा, लोएस्ट लो एंट्री पॉइंट, यहां देखिएगा entry point minus lowest low, जो भी डिफरेंस आएगा इस डिफरेंस को क्या करेंगे, एंट्री पॉइंट में ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा आपका टारगेट। समझ में आया, ये आपका टारगेट। ओके, अब आपको प्रैक्टिकल चार्ट पे दिखाते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउन ट्रेंड लाइन। ठीक है, यहाँ पे देखिए मार्केट क्या है, जब तक ये इस डाउन ट्रेंड के नीचे है, यहाँ पे देख सकते हैं, तब तक ये क्या है, बियरिश ट्रेंड में है। बट जैसे ही यहाँ पे एक बुलिश पेनिट्रेटिंग कैंडल ने डाउन ट्रेंड को ब्रेक किया, मार्केट का ट्रेंड क्या हो गया, चेंज हो गया, मार्केट यहाँ से ऊपर चला गया, मीन्स कि बुलिश ट्रेंड में चला गया। ओके, तो यहाँ पे देखो हमने आपको क्या कहा था, मिनिमम थ्री पॉइंट को कनेक्ट करने के लिए। देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे भी हो रहा है ये, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, तो जो क्राइटेरिया है वो ये फुलफिल कर रहा है। ओके, तो इस तरीके से आप डाउन लाइन को प्लॉट कर सकते हैं और प्लॉट करने के बाद आप ट्रेड भी बना सकते हैं। ध्यान क्या रखना है कि कंफर्मेशन होने देना है। ओके, बिना कंफर्मेशन का आपको ट्रेड नहीं लेना। यहाँ पे देख सकते हैं बुलिश कैंडल ने क्या किया है, इस डाउन ट्रेंड को ब्रेक किया है और इस बुलिश कैंडल का हाई इस, इस कैंडल ने ब्रेक किया यहाँ पे, तो इसने कंफर्मेशन दिया है। ओके, तो एसएल क्या होगा, इस कैंडल का लो होगा स्टॉप लॉस और टारगेट क्या लेंगे, तो यहाँ पे इस ये जो पेनिट्रेटिंग कैंडल है इस कैंडल का हाई और जो लोएस्ट लो यहाँ पे क्या है, ये है लोएस्ट लो, इसके और इसके बीच का जो डिफरेंस आएगा वो होगा अपसाइड में टारगेट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टारगेट इसने दे दिया है। तो इस तरीके से आप भी ट्रेंड लाइन को चार्ट पे प्लॉट कर सकते हैं और ट्रेड बना सकते हैं। ओके, बोलना चाहूंगी एसएल काफी छोटा होता है, टारगेट यहाँ पे अच्छा होता है, एक बिग टारगेट होता है। दोस्तों यहाँ पे काफी डिटेल में हमने आपको ट्रेंड लाइन के बारे में बताया, ट्रेंड लाइन क्या होता है, up trend line, down trend line, कैसे आपको ट्रेड लेना है, एसएल टारगेट कैसे फाइंड करते हैं, एवरीथिंग काफी डिटेल में। फिर भी कोई डाउट होगा, क्वेरी होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। देखो पहले आपको ना ट्रेंड लाइन प्लॉट करने आना चाहिए, या जब तक आप ट्रेंड लाइन प्लॉट करना नहीं सीखेंगे तब तक आप ट्रायंगल पे ट्रेड नहीं बना सकते हैं। ओके, तो ट्रायंगल बनाने के लिए आपको ट्रेंड लाइन आना ही, मतलब इसको ये आना ही चाहिए, ठीक है। तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए चार्ट पे, और कोई भी डाउट होगा, क्वेरी होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और आशा करते हैं वीडियो आप लोग को अच्छा भी लगेगा, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं ऐसे ही कंटेंट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।